तो देखो भाई लोग इस वीडियो के अंदर में उन कारों के बार में डीटेल में बात करूँगा जिनको अगले महिने यानि एप्रेल 2023 में इंडियन मार्केट में ओफिशली लॉंच किया जाना है और ये जानी की कोशिश करेंगे कि नेक्स्ट मत कौन सी कार कमपणी किस कार को इंडिया में लॉंच करेगी उसके अंदर क्या-क्या फीचर्स आपको मिलेंगे कीमत कितनी रहेगी लॉंच डेट कौन सी होने वाली है सब कुछी जहम इस वीडियो के अंदर कवर करने वाले है लेकिन एर वीडियो में एक बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूंगा आगे जाकर अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगता है तो जरूर इस वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बल नोटिफिकेशन को आउन जरूर कर लेना फर्स्ट नंबर पर एमजी की कॉमेट आती है जो कि एक इस नाम की कार इंडियन मार्केट में अगले मेंने लांच करने वाली है इस कार को एमजी कंपनी 18 अपरिल को इंडियन मार्केट में लांच करेगी और इस कार के अंदर दो बैटरी पैकप को आप्शन दिया जाएगा पहली बैटरी पैकप रहेगी 17.3 किलोवाट आवर की और इस बैटरी पैकप के साथ आपको 200 किलो मेटर तक की रेंज मिलेगी रेंज का मतलब होता है एक सिंगल चार्ज में वो कार कितने किलो मेटर तक चलती है तो इस बैटरी पैकप के साथ ये कार लगबग 200 किलो मेटर तक चलने वाल है अगर आपको ज़दा रेंज चाहिए C3 का Electric Virgin इंडियन मार्केट में लाँच किया था और इस कार की कीमत लगबगए 1.5-1.5 रुपई से शुरू हो जाती है और Tata Tiago EV की की कीमत 8,69,000 रुपई से शुरू होती है तो यह अब आपको प्राइसिंग में काफी ज़दा डिफरेंस देखने को मिल जाएगा लेकिन यह जो MG Comet EV कार होने वाली है इसकी जो एक्सपेक्टेड प्राइस बताई जा रही है वो लगबगए 6,00,00 या फिर 7,00,00 बताई जा रही है क्योंकि यह 2-door EV कार होने वाली है इतनी चोटी कार को MG कंपणी में लॉंच कर रही है तो यह अब आने वाला समय बताईगा कि यह कार मार्केट कैप्चर कर पाईगी या फिर नहीं मुझे तो नहीं लगता है यह मार्केट को कैप्चर कर पाईगी क्योंकि आज की डेट में लोगों को अच्छे लुकिंग वाली कारे चाहिए हाला कि इस कार के इंटरेर में काफी बहतरिन फीचर को इंक्लूड किया है MG कंपणी ने जैसे कि आपको बड़ा सा 10.25 इंच का टचस्क्रीन इंफोर्टमेंट सस्टिम मिल जाएगा मल्टी फंक्शन स्टेडिंग विल का ओप्शन भी दिया हुआ है और भी बहतरिन फीचर आपको MG की इस इलेक्ट्रिक कार के अंदर देखने को मिल जाएंगे और इस कार को 18 अपरेल को दीलरिशिप पर पहुँच चुकी है यानि आप इन कारों को देख सकते हैं नियरबाइ शोरूम में विजिट करकर क्योंकि दोनों ही कारे शोरूम में आ चुकी है यहाँ पर जिमनी एक ओफ रोडर कम सेवी कार होने वारी है जो कंपेड करेगी महींद्रा थार के साथ फोर्स गुर्का के साथ इसका मुकाबला होने वाला है और यह कारों ग्लोबल मारकेट में काफी ज़र्दा बिखती है इसका फाइल डॉर वर्जन इंडियर मारकेट में लाँच होने वाला है जिसके अंदर आपको अच्छे कर से फीचर्स देखने को मिल जाएंगे और इसका एक्स्टर लोग भे काफी लोगों को पसंद आ चुका है आपको जिमनी का लोग कैसा लगा कॉमेंट सक्षन में जरूर बता देना जिमनी के अंदर मारोती कमपनी ने 1.5 लीटर 4-0 सिलेंडर पेट्रल इंजिन का इस्तमाल किया हुआ है और यहाँ पर आपको 104 पीयस की पावर और पूट और 135 न्यूटिन मिटर का टॉर्क मिल जाएगा और यह कार आएगी 4x4 सिस्टिम के साथ सेफटी के तौर पर आपको 6 एरबैक्स मिलेंगे एबेस के साथ EBD और भी धेर सारे फीचर्स आपको जिमनी के अंदर देखने को मिल जाएगे और जिमनी को नेक्स्ट मन के इन तक इंडिन माकेट में लांच किया जाएगा जो सिकेंड कारे फ्रॉंग्स इसको 15 एपरेल को लांच किया जाना है और यह कूपे स्टाइल SUV कार होने वाली है इसकी कीमत भी काफिज़दा अट्रेक्टिव रहेगी कुछ रिपोट में यह बताया जा रहा है कि इसकार की कीमत लगबगत 7 या फिर 8 लाग रुपे से शुरू हो सकती है और इसकार की पोजिशन आपको ब्रेजा के नीचे देखने को मिल जाएगी इन दोनों ही कारों को अगले महिने लांच किया जाना है दोनों ही कारों के booking स्टार्ट हो चुके है और यहाँ पर जिमनी के केमत लगबगत 10 या फिर 10.5 लाग रुपे से शुरू हो सकती है फोर्थ और फिफ नंबर पर टाटा के अल्ट्रोस और पंच का CNG मॉडल आता है इन दोनों कारों को अगले महिने टाटा की तरफ से इंडियन मार्केट में लांच किया जा सकता है दोनों ही कारों को 2020 थे के अटो एक्स्पो में शोकेस किया था टाटा ने और दोनों ही कारों के अंदर आपको बहुत जल्दी CNG किट का आप्शन देखने को मिल जाएगा शायद दोनों ही कारों का CNG मॉडल टाटा कमपनी एक साथ इंडियन मार्केट में लांच कर सकती है हलाकि अल्ट्रोस के अंदर आपको नॉर्मल से चेंजेश देखने को मिल जाएगे और टाटा पंच के अंदर शायद कोई भी अपडेट आपको देखने को नहीं मिलेंगे इसके अलाओ टाटा अल्ट्रोस के CNG मॉडल के साथ टाटा कमपनी अल्ट्रोस का रेसर एडिशन मॉडल भी लांच कर सकती है जैसे कि Ultros का CNG model और Punch का CNG model लेकिन April के end में या फिर में के starting में Ultros का CNG model और Punch का CNG model इंडिया में officially launch हो जाएगा इन पाच कारों में से आपकी इसकार का इंतजार कर रहे हैं कॉमेंट सेक्षन में जरूर बता देना चैनल पर नए हो तो सब्सक्र कर के बल नोटिफिकेशन को जरूर कर लेना